Hello guys, welcome back to the channel. आज की सेशन में हम देखेंगे कल यानी नेक्स्ट डे ट्रेडिंग के लिए क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेगा Nifty एंड bank Nifty का। आज की एक्सपायरी अगर देखें तो बिल्कुल एक सादा सीधा एक्सपायरी देखने को मिला आज के सेशन में। मार्केट ओपन तो हुआ था गैप अप 200 पॉइंट Nifty ऊपर में, बट सस्टेन नहीं कर पाया एंड पहला कैंडल आके पीडीएच में हिट कर दिया। इसके थोड़ा नीचे था CPR. Okay, obviously previous day analysis video में कहा था कि पीडीएच के ऊपर अगर आपको मिले तो सिंपल छोटा सा स्टॉप लॉस जस्ट यहाँ पे रखते हुए आप एंट्री कर सकते हो एंड वन is to to अगर आप यहाँ पे भी एंट्री लो एंड जो भी स्टॉप लॉस है one is to two risk and reward के साथ एंट्री कर सकते हो एंड यहाँ पे हो गया आपका टारगेट हिट। ओके, तो इसलिए मैं कहता हूँ कि हर दिन एनालिसिस वीडियो जरूर देखा करिए, आपको कुछ ना कुछ हेल्प मिल जाएगा। नेक्स्ट डे प्राइस एक्शंस को देखते हुए ये सारे जो लेवल्स के बारे में मैं बताऊंगा, उस लेवल्स को देखते हुए आप इजीली ट्रेड ले सकते हो एंड कुछ सीख सकते हो। ओके, तो आइए कल के लिए क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेगा वो सारे चीजें एक्सप्लेन होंगे इन this video, तो वीडियो के साथ बने रहिए। देखिए, आज मैंने किसी काम के लिए बाहर था तो आज पार्टिसिपेट नहीं कर पाया आज की एक्सपायरी में एंड कुछ भी पोजीशंस नहीं बनाया गया। ओके, आइए अब बात करेंगे कि कल के लिए क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेगा। तो अब आइए कल के लिए क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेगा वो देख लेते हैं। यहाँ पे एक लेवल्स को मैं मार्क कर रहा हूँ, this is important trading zone and जहां पे सेंट्रल पिवोट भी हो रहा है bank Nifty के लिए। लेवल्स नोट कीजिए, 43,550 एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस कह सकते हैं, एक इंपॉर्टेंट लेवल्स कह सकते हैं। अगर किसी भी तरह मार्केट नीचे में ओपन होते हैं, मान लीजिए कि यहाँ पे ओपन हुआ, हो सकता है कि इसको ब्रेक कर दे, नीचे की तरफ पीडीएल को ब्रेक कर दे, या फिर थोड़ा यहाँ पे पॉजिटिव मूवमेंट आ जाए तो ये हो जाएगा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस। ओके, 43,550 के नीचे आपको क्या करना है, शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट करना है। Maximum trading zone according today's analysis, today's movement. Okay, so और पी, यहाँ पे सेंट्रल पिवोट भी हो रहा है। सो 43,500 एक क्रूशियल पॉइंट है, इसके ऊपर हम लॉन्ग जा सकते हैं, इसके नीचे हम शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट करेंगे। पहले मैं शॉर्ट करने के लिए जो लेवल्स है वो मैं बता दे रहा हूँ। अगर आपको इसके आसपास मिले, जैसे कि देखिए इस पीडीएच के आसपास मिला ना, यहाँ पे एंट्री लेने के पीछे रीजंस क्या है कि आप छोटा सा स्टॉप लॉस रखते हुए एंट्री ले सकते हो। अगर स्टॉप लॉस हिट हो जाए तो कोई इशू नहीं, आप लॉस बुक कीजिए, नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी के लिए इंतजार कीजिए, राइट। सो इस तरह अगर इस पॉइंट के आसपास 43,550 के आसपास अगर आपको मिल जाए तो आपको क्या करना है, छोटा सा स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पे ले लीजिए एंट्री। पहला टारगेट हो जाएगा 43,370 के आसपास। ओके, यहाँ तक आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है एंड हाफ क्वांटिटी बुक करने के बाद अगर बीएन इस पीडीएल को ब्रीच करके सस्टेन कर जाए, यानी डिसाइसिव क्लोजिंग होना चाहिए, ज्यादा वीक नहीं होना चाहिए, एंड नेक्स्ट कैंडल अगर इस लो को ब्रेक करे तो भी आप एंट्री कर सकते हो। अदरवाइज इस पीडीएल को रिटेस्ट करने दीजिए एंड फिर एक कैंडल जैसे ही बनेगा रेड कैंडल तो आप यहाँ पे ले सकते हैं एंट्री, एंड उसके बाद और डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिल सकता है टिल 43,000। ओके, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। दैट्स मीन bank Nifty में और 300 पॉइंट डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिल सकता है। ओके, तो ये है bank Nifty में शॉर्ट करने के लिए लेवल्स। लेवल्स मैंने बताया 43,500 के नीचे हर स्विंग हाई पे आप शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट कर सकते हो। ओके, अब बात करते हैं बाइंग के लिए bank Nifty का क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स है। अगर हम यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट भी देखें ना तो कॉल साइड में देखिए 20 लाख ओपन पोजीशंस है, ठीक है। That's mean this is important resistance. अगर इसके नीचे आ जाए ना तो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन जाएगा। इस लेवल्स को जरूर याद रखिएगा। ओके, अगर मान लीजिए किसी भी तरह इसने 600 के ऊपर सस्टेन कर जाए, ठीक है, 43,600 मान लीजिए यहाँ पे ओपन हुआ, फिर एक लंबा सा green candle and without forming any long wick यहाँ पे क्लोज दे दिया। Okay, that's mean buyer domination दिखा रहा है एंड प्राइस को ऊपर की तरफ लेके जा रहा है। तो यहाँ पे क्या करना है, नेक्स्ट कैंडल की इंतजार। नेक्स्ट कैंडल अगर इस हाई को ब्रीच कर दे तो यहाँ पे आप एंट्री ले लीजिए, छोटा सा स्टॉप लॉस होगा गाइस। ओके, अगर ये बड़ी कैंडल हो जाए तो इसके हाफ में स्टॉप लॉस रखते हुए आपको लेना है एंट्री, क्योंकि यहाँ पे जो पहला रेजिस्टेंस है ये है 43,770, that's mean today's high. Okay, आज की ओपनिंग एंड हाई आप कह सकते हो जो रेड कैंडल है। तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है one is to one risk and reward के साथ। तो 600 के ऊपर आप छोटा सा क्वांटिटी के साथ, ज़्यादा बड़ा क्वांटिटी नहीं होना चाहिए, छोटी सी क्वांटिटी के साथ यहाँ पे आप एंट्री कर सकते हो। यहाँ पे एंट्री लेने के पीछे रीजन से है, लॉजिक ये है कि आज के दिन की जो मैक्सिमम ट्रेडिंग जोन है एंड सेंट्रल पिवोट है, सीपीआर है, उसके ऊपर अभी सस्टेन किया मार्केट, जस्ट क्लोजिंग दिए है, that's why we are going to take positions. So यहाँ पे आप पोजीशंस ले सकते हो एंड टारगेट रहेगा 43,770, ओके, या 750 तक, यहाँ तक आपको टारगेट लेना है। ओके, ये हो जाएगा पहले आप टारगेट बुकिंग। टारगेट बुक करते जाइए लेवल टू लेवल्स। अगर इसको आ, ब्रेक करके सस्टेन करते हैं तो दोबारा पोजीशंस बनाएंगे, बिल्कुल इसके थोड़ा नीचे स्टॉप लॉस रखते हुए, लेकिन प्रॉफिट बुक करना मेरे हिसाब से जरूरी है ऐसे डिसिप्लिन TRADER. ओके, सो यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लीजिए एंड नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी जैसे इसको ब्रीच करके सस्टेन करते हैं, ओके, ब्रेक कर दिया और उसके ऊपर सस्टेन कर रहा है, दूसरा कैंडल्स भी बना, ओके, तब भी आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हो। अदरवाइज मान लीजिए कि इसको रिटेस्ट कर रहे हैं इस लेवल्स को, नेक्स्ट ग्रीन कैंडल होना चाहिए, जैसे ग्रीन कैंडल बना तो ले लीजिएगा यहाँ पे entry, stop loss just below यहाँ पे रखते हुए यहाँ एंट्री कर सकते हो। टारगेट रहेगा 43,950, यहाँ तक टारगेट के लिए आप Nifty बैंक पे लॉन्ग जा सकते हो। तो लॉन्ग जाने के लिए दो एंट्री है। पहला एंट्री 43,600 के यहाँ पे आप एंट्री कर सकते हो, कुछ क्वांटिटी यहाँ पे बुक कर लीजिए या फुल क्वांटिटी बुक करने के बाद इस लेवल के ऊपर अगर आए यानी 43,800 के ऊपर आए तो और, अ, 150 पॉइंट की मूवमेंट bank Nifty में देखने को मिल सकता है। This is important resistance. इसके ऊपर सस्टेन करते हैं तो और अपसाइड मूवमेंट देखने को मिलेगा, लेकिन आपको स्टॉप लॉस को ट्रेल करके लेके जाना पड़ेगा क्योंकि जैसे ही स्विंग लो मिले तो इस, इस तरह की स्विंग लो के नीचे जस्ट स्टॉप लॉस रखते हुए, ट्रेल करते हुए आपको क्या करना है, इस अपसाइड मूवमेंट को प्ले करना है, right. So that's all for bank Nifty. आइए आप बात करेंगे Nifty के बारे में। Nifty आज की सेशन में ज़्यादा वीक थे कंपेयर टू bank Nifty. ये देख सकते हैं एक बेयरिश मारुबोजू कैंडल इस पीडीएच के आसपास आया, लेकिन यहाँ पे आप अगर एंट्री लिए होंगे Nifty में तो हो सकता है कि आपका, आ, स्टॉप लॉस हिट हो जाए, लेकिन ये सीपीआर को ब्रीच नहीं किया। सीपीआर, आ, कहीं यहाँ पे होगा, राइट, सेंट्रल पिवोट यहाँ पे था, तो सीपीआर को अभी भी ब्रीच नहीं किया। मैंने क्या कहा था कि अगर आपको सेंट्रल पिवोट के आसपास मिले तब तक हम लॉन्ग जा सकते हैं हार्ड डिप में। अगर आपने सेंट्रल पिवोट के आसपास लिए है, एसएल हिट नहीं हुआ है, आपका प्रॉफिट हो गया, टारगेट आपने बुक किया। या फिर इस पीडीएच के आसपास अगर आपने लिए है तो हो सकता है कि आपका छोटा सा अगर स्टॉप लॉस रखे होंगे सेंट्रल पिवोट के ऊपर तो आपका हिट हो गए होंगे। ओके, तो सारे चीज़ें समझना होगा, डिसिप्लिन से फॉलो करने होंगे, तब जाके आप प्रॉफिट बना पाएंगे। ओके, तो आइए, ये था, अ, टुडेस मूवमेंट। ज़्यादा वोलेटिलिटी नहीं था आज की एक्सपायरी में, ज़्यादा मूवमेंट नहीं था, बट एक सिंपल सा, अ, मूव आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फॉल हुआ और एक जोन पे आके क्लोजिंग दे दिया। जिन्होंने स्ट्रैंगल बनाया, शॉर्ट स्ट्रैंगल, वो बहुत अच्छा खासा मुनाफा कमाया। सेलर्स डे थे ऑब्वियसली हम कह सकते हैं। अभी क्या करना है, अभी सिंपल यहाँ पे आप देख सकते हैं कि, अ, सेंट्रल जो पिवोट है 18,300 और मैक्सिमम ट्रेडिंग जोन भी है लाइक that. सो ये जो 300 टू, अ, 350 पॉइंट है ना, इसमें नो ट्रेडिंग जोन है। याद रखिए 300 टू 350 ये जो जोन है इसमें आपको ट्रेडिंग नहीं करना है। Three hundred, eighteen thousand three hundred to eighteen thousand three hundred fifty. Okay, so अगर कल Nifty यहाँ पे डाउन साइड ओपन हो जाते हैं तो हो सकता है कि इस लेवल को एक बार टेस्ट कर दें। यहाँ पे टेस्ट करने के बाद रिजेक्शन देखने को मिल सकता है, शूटिंग स्टार जैसे पैटर्न, पैटर्न बना सकते हैं लाइक this, right. तो नेक्स्ट कैंडल अगर इस शूटिंग स्टार की लो को ब्रीच करते हैं ना, तो यहाँ पे आप शॉर्ट पोजीशंस बना सकते हो 30 पॉइंट्स के लिए, राइट। ज़्यादा आपको नहीं मिलने वाला क्योंकि यहाँ पे, अ, स्टॉप लॉस भी कम होंगे, वन इस टू टू या one is to one risk and reward के साथ यहाँ पे पोजीशंस बनाया जा सकता है। ऑब्वियसली मैं यहाँ पे क्या बोल रहा हूँ कि ये 300 एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, अगर इसके नीचे है और इस लेवल को टेस्ट करते हैं तो यहाँ पे छोटा सा रिस्क के साथ पोजीशंस बनाया जा सकता है शॉर्ट साइड में। ओके, पहला टारगेट रहेगा ए एंड नेक्स्ट टारगेट रहेगा हियर 18,220, यहाँ तक अब नेक्स्ट टारगेट रहेगा। इस लेवल्स को भी अगर ब्रीच कर दे तो 18,050 रहेगा नेक्स्ट टारगेट। तो हर स्विंग हाई पे आपको क्या करना है, स्टॉप लॉस को ट्रेल करके लेके जाना है एंड इसमें प्ले करना है, राइट। इस तरह प्ले आप कर सकते हो। तो एंट्री दो जगह पे हो सकता है, एक है यहाँ पे अगर किसी भी तरह इस, अ, टीसी के आसपास आए 18,300 के आसपास, तो यहाँ पे छोटा सा स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पे एंट्री किया जा सकता है, या फिर इस पीडीएल के नीचे डिसाइसिव क्लोजिंग चाहिए इस, या फिर इसको रिटेस्ट करने के बाद इस लो को ब्रीच करे तब यहाँ पे भी एंट्री हो सकती है, छोटा सा स्टॉप लॉस यहाँ पे रखते हुए। एंट्री करने के बाद आप अपने स्टॉप लॉस को स्विंग जो हाई रहेगा ना यहाँ पे मॉडिफाई करते हुए, ट्रेल करते हुए डाउन साइड मूवमेंट को एंजॉय कर सकते हो, ठीक है। ये है Nifty के लिए डाउन साइड आप प्ले कर सकते हो। नाउ लेट्स टॉक अबाउट कि, अ, बाइंग करने के लिए क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। हम 350 के ऊपर बाई करेंगे, राइट। लेवल्स नोट कीजिए 18,350, इसके ऊपर सस्टेन करना पड़ेगा, आ, Nifty को, जस्ट यहाँ पे इसके ऊपर आना पड़ेगा, या फिर गैप आप ओपन होके अगर यहाँ पे रिटेस्ट करते हैं और यहाँ पे इंडिसेशन टाइप कैंडल्स या हैमर टाइप कैंडल्स बना रहा है एंड नेक्स्ट कैंडल ग्रीन होना चाहिए, मरुबुजू टाइप के, छोटा ज़्यादा बड़ा वीक नहीं होना चाहिए अप साइड में, यहाँ पे ले लीजिएगा एंट्री, छोटा सा स्टॉप लॉस, या फिर नीचे से इस लेवल्स को ब्रीच करके ऊपर की तरफ जैसे सस्टेन करेगा तो आप यहाँ पे भी एंट्री ले सकते हो 18,350। ओके, ये लेवल्स को नोट कीजिए, इसके ऊपर हर स्विंग लो पे यानी हर डिप पे हम एंट्री कर सकते हैं। पहला टारगेट रहेगा 370, ठीक, यानी टुडेज जो हाई है इसके पहले आपको प्रॉफिट बुक करना है। यहाँ पे भी one is to two risk and reward आपको मिल जाएगा इस पोजीशन साइज यहाँ पे। सो फर्दर Nifty का जो टारगेट रहेगा, अगर इसने 18,380 या 400 के ऊपर सस्टेन कर जाए तो यहाँ पे नेक्स्ट टारगेट रहेगा 18,470 एंड 18,525। ये टारगेट के लिए यहाँ पे Nifty में लॉन्ग किया जा सकता है। So that's all for Friday guys. इस लेवल्स को नोट करके रखें, प्री मार्केट एनालिसिस बहुत जरूरी है। प्री मार्केट के बाद जब ट्रेडिंग डे पर मार्केट ओपन होगा, 15 मिनट ओपनिंग एनालिसिस कीजिए, किस तरह की कैंडल्स बन रहे हैं, कहाँ पे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस फॉर्म हो रहे हैं अकॉर्डिंग ट्रेडिंग डेज, uh, प्राइस एक्सचेंज। उसके बाद आप रिस्क एंड रिवॉर्ड को नजर रखते हुए अपना पोजीशन साइजिंग पे नजर रखते हुए आप पोजीशंस ले सकते हो। So that's all for the video. कुछ भी कोई आ रहा है feel free to ask on comment section. मिलते हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में।